अजय शेकिष्णा बच्चों आज हम लोग एक नया चैप्टर पढ़ेंगे और इस चैप्टर का नाम जैसे देखें उपर लेखा हुआ है अगर आप डायरेक्ट देखें तो जो एक्जाम के अंदर सवाल आते हैं या आप समझें कि कोई ऐसा सवाल नहीं है जिसके अंदर Newton के law का इस्तेमाल नहीं होता है अगर आप optics को हटा दे तो physics की हर branch में Newton का law इस्तेमाल होता है कभी वो force के form में अपने आपको दिखाता है कभी वो energy के form में दिखाता है कभी वो momentum के form में दिखाता है लेकिन Newton के laws of motion है वो उनका application बहुत जादा है बहुत जादा application है physics के अदर नूटन अच्छा होता इसमें ये हे हैं कि Newton के laws of motion को लोग हलके में लेते हैं हलके में यू लेते हैं कि जैसे बच्पने से सुनते आई हैं आप सबको अब ही में पूछू होंगे वो सारे लोग अगर किसी से भी में पूछू कि न्यूटन के लॉज क्या है बदाओ तो फटा-फट गुना देंगे पहला लॉज चल रही है बॉड़ी तो चलती रहेगी रुग गई तो रुखती रहेगी दूसरा यह कि यह बराबर एमे एड़ बराबर डीपी वैडीटी तीसरा एक्षन डीक्शन का लॉज तो यह सबको पता रहता है तो लोग न्यूटन के लॉज को बहुत ऐसे लेते हैं कि यह तो सिंपल सी बात है ठीक है लेकिन वास्तों में यह बहुत ही ज्यादा गहरे नियम है बहुत गह अंतर जाते जाओगे समझते जाओगे वैसे वैसे आपको पता चलेगा कि यार यह तो बहुत ही गहरी बात न्यूटन का न्यूटन का इतना जदा नाम जो है वो इसलिए तो है कि न्यूटन ने अपने लॉज की मदद से एक तरह से पूरा कहते हैं कि फिजिस की पुरी ब् इसलिए बढ़ा ने फोर्स को डिफाइन किया था कैसे पहला और तीसरा नियम तो फोर्स का नीचर बताता है और दूसरा जो मियम है न्यूटन के लॉज की वेलू बताता है तो न्यूटन के लॉज है वो दिखने में साधारण है लेकिन इनके जो इस्तेमाल है वहाँ साधारण है इन फैक्ट अगर आप ऐसे समझें कि लाइफ के नदर जो भी जो बहुत ही चीज़ें एक्स्टार्डिनरी होती है न वो देखने में बड़ी सिंपल लगती है जैसे एक समझाने के लिए मैं बता अगर आप इसको अपने जीवन में उतारण हो तो आप गांधी बन जाओगे सिर्फ इतनी सी बात है कि हमें सचा होना चाहिए हमें सच बोलना चाहिए इस इस बात से कोई कितना बड़ा डिर्ट टराइब कर सकता है यहां हमें कड़ी मेहनत करनी चाहिए हम बोलते हाड़ व अगर उसको आप अपने जीवन में उतार लो अपने अंदर ले आओ तो आपको पता चलता है कि यह कितनी बड़ी बात है उसी तरह से न्यूटन के नियम है देखने में बड़े साधारन से लगेंगे आपको ऐसा लगे लगा यार यह तो क्या है चोटे चोटे नियम है मैं इस टाइम पड़ा होता तो मैं ही नियम बना देता यह आता है मेरे दिमाग में जब में स्टुडेंट था पहली बार पढ़ा मैंने नियूटन के नियम तो मुझे यही लगाया यह तो बड़े सिंपल सिंपल से नियम है मैं बहुत लेट पैदा हुआ अगर उस टाइम प्रकृति के अंदर जितने च्छी पेवनिय में ज्यादा तर इस नियूटन के डिमों से ढूड़े जा सकते हैं तो नियूटन के लॉज जो है उनको पहली बाद पर पर पस यह गिना हलके में लेना है इनको बहुत गहराई से समझने कोशिश करनी है और नियूटन के जो ल प्रोच क्या होता है दो नियूटन के सबसे बढ़िया डिफ़्निशन है वहिए कि पूरटन के जो किसी बी आपजीट की स्टेट आपमोशन को या थो बदल देता है या बदलने का प्रयास करता है कोशिश करता है एक ऐसा पुश पुल है जैसे यह यह आप रिचाद देख तो force लगाने के बाद यह चलने लगा तो यह force जो होता है यह push-yapull होता है जो किसी भी body के state of motion को या तो बदल देता है या बदलने की कोशिश करता है जैसे यह board है इस पे अगर मैं push-yapull लगाऊंगा तो कोई फरक नहीं पढ़ने वाला यह वैसे का वैसे रह जाएगा इस पे कोई फरक नहीं पढ़ेगा या दिवार तो आपको दिख नहीं रोगी अगर मैं इस दिवार के उपर push-yapull करूँगा तो दिवार भी रुकी रहेगी तो force एक ऐसा isn't है एक ऐसा जरिया है एक ऐसा mechanism है जिसकी मदद से हम किसी भी object के state of motion को बदल सकते हैं या बदलने की कोशिश कर सकते हैं कोशिश भी force ही है ऐसा कई बार होता है कि हम कोशिश करते हैं लेकिन वो body move नहीं करती है ठीक है तो force के बारे में force को मैं define करने जाना हूँ कर हम दो मुटन स्लापर देर देर करके हैंगे force is a push or pull force is a push or pull which changes or force is a push or pull which changes or tries to change the force is a push or pull which changes or tries to change the state of motion force is a push or pull which changes or tries to change the state of motion of an object force एक push या pull है एक धक्का या किचाओ है जो किसी body के state of motion को या तो बदल देता है changes or tries to change the state of motion of an object force कर क्या सकता है किसी object का shape चेंज कर सकता है उसकी side चेंज कर सकता है उसका orientation चेंज कर सकता है या आप कहें कि object के साथ जो कुछ है जो कुछ भी होता है वो सब force ही करता है मैं आपको एक बड़ी इंटेंसिटी है यह मेरा एरिया है और सी लाइड की विलस्टी है कोई भी इवेंट हो रहे है कोई भी घटना अगर आप बैटके ठंडे दिमाग से कभी सोच ना तो इस दुनिया में कोई भी ऐसा इवेंट होई नहीं सकता है कोई ऐसी दुनिया के अंदर घटना नहीं होगी ठीक है जिस घटना में फोर्स इंवाल्ब नहीं अगर आप सोचना तो हर इवेंट के अंदर फोर्स का इंवाल्मेंट होगा हर घटना दुनिया में इस दुनिया में जो कुछ हो रहा है जो कुछ नहीं हो रहा है, जो कुछ हो सकता है, जो कुछ होने की संभावना है, जो कुछ नहीं होने की संभावना है, हर चीज के लिए जिम्मेदार और से है, और उसी force को Newton ने बताया था, वही जो force, जो दुनिया में हर event के लिए जिम्मेदार है, उसी force को Newton ने बताया था, इ Newton के जो नियम हैं, जैसे जैसे आप इनके बारे में जानते जाओगे, वैसे उसे आपके मन में Newton के लिए इज़द बढ़ेगी, ठीक है, इज़द कह रहा हूं मैं, जैसे जैसे जानोगे, जितना गहराई में जानोगे, उतना ज़दा आप इन नियमों को appreciate कर पाओगे, तो force ए चार तरह के fundamental forces बताए गए हैं, यह जो दुनिया है, इसके अंदर चार तरह के fundamental forces बताए गए हैं, और बाकि जितने भी forces हैं, सब उनी forces से मिल जूल करके बने रहे हैं, यह चार fundamental forces कौन कौन से हैं, gravitational force, जो हमारे syllabus में हैं, इस पे हम बहुत detail में चर्चा करेंगे, पाथ से electromagnetic force, electromagnetic force पूरा आपका 12th class में electromagnetic force ही है maximum, modern physics और आप optics छोड़ दो, तो पूरा जो 70% है आपका electromagneticism है, तो पूरा 12th के अंदर electromagnetic force पढ़ेंगे, फिर उसके बाद आता है modern physics के अंदर nuclear force आता है, फिर उसके बाद उसके अंदर आता है weak nuclear force, तो चार तरह के fundamental forces बनाए गए हैं, और यह जो चारो fundamental forces हैं, वो चारो fundamental forces मैं एक एक करके take up करूँगा, सिर्फ थोड़ा गरा, पांच-बच मेटिन सब के बारे में, क्योंकि बाद डेटेल में हमें नहीं जाना है, क्योंकि डेटेल में तो जब हम लोग चुकि इस खुद syllabus में हैं, चैप्टर में हैं, तो हम लोग इन Fourного Fundamental forces, Four Fundamental forces, चार fundamental forces होते हैं, पहला जो होता है, वो gravitational force होता है, आप सभी लोग जानते हैं, अब इसके बारे में मैं थोड़ी बात करूँगा, ऐसा आत नहीं कि बात नहीं करूँगा, मैं बात करूँगा इसके बारे में, तो पांच मिनिट ही सही, Gravitational force, दूसरा इस करने रहाता है, Electromagnetic, Electromagnetic force, Gravitational force, दूसरा Electromagnetic force, तीसरा, Nuclear force, Nuclear force, चौथा, Weak Nuclear force, यह चार तरह की Fundamental forces होते हैं, बाकी दुनिया में जितने भी forces हैं, वो सब इनी के Permutation Combination है, Permutation Combination को मतलब होता, इनी से जोड़ घटा के, बाकी यही चार हैं, जैसे कह सकते हैं, यही चार color हैं, बाकी सारे रंग इनी से मिला जुला के बने हुए, तो कुछ इसी तरह से आप समझें कि चार fundamental forces होते हैं, बाकी जो भी forces हैं, वो सब इनी से मिला जुला के बने ग्रेविटेशनल फोर्स, पहला जो है, ग्रेविटेशनल फोर्स, बढ़ी लंबी कहानी है, ग्रेविटेशनल फोर्स की, जो मैं ग्रेविटेशन आपको पढ़ाँगा, तब वहां पर इसकी कहानी की चर्चा करूँगा, फिलाल अभी हम लोग force समझना चाह रहे हैं, है, और एक point mass M2 है, और इनके बीच की दूरी R है, तो इनके बीच लगने वाला जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, F, यह बराबर होता है, G M1 M2 upon R square, ठीक है, कोई भी दो masses है, माली यह point masses M1 और M2 है, और इनके बीच की distance R है, तो इनके बीच लगने वाला जो ग्रेविट होता है, वो G M1 M2 upon R square होता है, जहां पर यह जो G की वेलु आती है, G, यह आता है 6.67 into 10 raise to the power minus 11, जी जो आता है, वो 6.7 into 10 raise to the power minus 11 SI unit में, मैं unit लिग देता हूं, Newton per meter square upon kilogram square, तो अब यह जो force आएगा, अगर हम इसके बारे में बात करें, तो चुकि G की वेलू बहुत कम होती है, तो जो यह force आता है, यह भी बहुत कम आता है, तो हम ऐसा कहते हैं, कि यह nature का weakest non force है, सबसे कम जोर इसलिए कहा जाता है, क्योंकि G की वेलू बहुत कम आती है, अगर आप एक एक किलो का mass ले लें, तो एक किलो के दो masses पर जो force लग रहा होगा, वो 10 to the power minus 11 क order का लग रहा होगा, एक मीटर की दूरी मानिया करतो हो, तो कहने का मतलब यह है, कि यह nature का weakest non force है, weakest non force है, सबसे कम जोर force है, तो इसके बारे में अगर मैं लिखना हूँ, तो यह weakest non force है, ठीक है, इसके बारे में अगर लिखा जाए, तो एक point ही आ रहा है, weakest non force है, लेकिन अब कहने को गड़ित कहता है, यह सबसे कमजोर force है, लेकिन आप ज़रा सोचें, कि दुनिया के अंदर जो भी heaviest motion हो रहे हैं, planets चल रहे हैं, galaxies चल रहे हैं, सूरत चल रहा है, चांद सितारे, सब चल रहे हैं, जो बड़े से बड़े motion हो सकते हैं, वो सब के सब इसी force के करण हो र हैं, ऐसा नहीं आपने कभी सुना होगा कि एक star था, दूसरे star के चारोर चक्कर लगा रहा था, चार्ज के करण, electrical force के करण, यह आपने हमेशा सुना होगा कि gravity के करण यह चलते हैं, तो कहने को यह दुनिया का सबसे कमजोर force है, लेकिन सच में, यह longest range force है, होता क्या है, इश to the core 24 में, तो minus 11 खो जाएगा, तो force के वेली बहुत बड़ी हो जाएगी, तो इश्वर का मतलब जिसने भी पता नहीं, इश्वर होता है, नहीं होता है, यह सब अलग मुद्दा है, लेकिन जो creator है, या जो भी नियम बने हो इस हिसाब से बने हैं, कि कहने को, गड़ित के हिस आप से यह सबसे कब जोर force है, लेकिन यह दुनिया का सबसे लंबी range का force है, दुनिया के इस छोड से, उस छोड तक जो force काम कर रहा है, वो यही बहला force है, it is the longest range force, यह में लिख दे रहा हूँ, it is the longest range force, it is the longest range force, सबसे लंबी दूरी तक का force है, इस से ज्यादा दूर तक किसी force का कोई असर नहीं होता, और यह मीडियम मीडियम पे डिपेंड नहीं करता है, बीच में कुछ भी मीडियम हो, दो तारे, तारों के बीच में हजारों तारे होंगे, लेकिन वो दोनों एक दूसरे पर वैसे ही फोर्स लगाएंगे, तो यह मीडियम पे डिपेंड नहीं करता है, और इसमें बड़ी इंट्रेस्टिंग से आती है, यह जो मतलब आजकल जो तिशी यो तिशी जो लोग होते हैं, यह लोग, यह तो सची बात है, यह तो आप भी मानोंगे, कि दुनिया में जो कुछ हो रह हो रहा है, फोर्स अगर अटा दिया जाए, ठीक है, तो दुनिया में कुछ भी कोई भी event नहीं होगा, हम नहीं होगे, तुमने में कुछ भी नहीं होगा, जो कुछ आज की प्रेजेंट फ्रम में दिख रहा है, उस सब की वजय फोर्स है, तो ग्रैविटेशनल फोर्स यह जोतिश होता है वो बताता है ना कि आपका मंगल भारी चला है और आपका शनी जो हो हलका चला है और यह उस घर में बैठा है तिरची नजर से देख रहा है तो एक्षुल में इन सब के पीछे आजकल एक साइंटिफिक मतलब बहुत ही साइंटिफिक और एक जैसे करते कि पैस कुछ ना कुछ फोर्स तो मेरे उपर मून भी लगा रहा होगा कुछ ना कुछ फोर्स मेरे उपर जूपिटर लगा रहा होगा कुछ सन लगा रहा होगा को हर प्लानेट मेरे उपर कुछ ना कुछ फोर्स जो होंगे वह मेरे माइंड के स्टेट को मेरे फिजिकल स्टेट को मेंटल स्टेट को बहुत सारी चीज़ों को वो फॉरसेज जैसे ऐसा आप समझेए जो टाइड जादी जौरबाटा आता है तो जौरबाटा क्यों आता है मून का जो अट्रेक्शन होता है वो समुद्र के पानी को अपनी तरफ खीच लेता है तो जो जो मून है जो चंद्रमा होता है इस लगन कितना होता है कैसे होता है और अंगोटी पेहने से अदूस उन है नैया जन्यातनी जनियकत्स पानी उल्लाया है उसका उसकी मांः furryump ऑप आगे Find supplier जूपिटर का मास दिया है और सारी दूरियां दे रखी और पूछा यह गया है कि बच्चे के उपर मां का फोर्स जादा है या जूपिटर का फोर्स जादा है सारा डेटा दिया हुआ है तो बच्चा चुकि मां के बहुत पास रहता है इन फैक पहले तो उसके अंदर ही रहत और उसे 10,000 गुना ज़्यादा वो फोर्स आ रहा था और 10,000 गुना ज़्यादा तो मां का असर होगा भी जूपिटर से ज़्यादा तो कहने का मेरा मतलब यह है कि जो फोर्स होते हैं वो हमारी डे टुडे लाइप को हर चीज को इंफ्लूइस करते हैं और यह जो ग्रैविट को अभीते को ढिया विए टी चीजनल पोर्स आगया तो जैसे पेहला इक ग्रेविटेशनल पोर्स हो ग्रेविटेत लाएम बहुत ड deben सब्सक्तर लाए गावी तो तो का पersonal जो दिखना प्षकहें यह टीक निवाथनर मने आप वालेगए आपका माते यह जो इलेक्ट्र माइनेटिक फोर्स होता है इसकी जो वेलु आती है यह बराबर आती है क्यूं वेक्टर ई क्यूं क्यूं क्यों वेक्र गूंगे उस्क्यम को देख रहे हूं वह इस बात को नहीं समझ में पटा क Mich Do और E क्या है, electric field, E is electric field, जो 12th के बच्चे हैं, वो सब समझ रहे होंगे, 12th या repeater जो है, वो पूरी तरह समझ रहा होगा कि यह क्या है, E electric field है, B जो है, वो magnetic field है, magnetic field है, magnetic induction केते हैं, वो बाकी में field लिख रहा हूँ, V जो है, vector V, velocity है, vector V, velocity है, E electric field है, B magnetic field है, V velocity है, तो यह जो force है, यह electrical force है, यह वाला magnetic force है, पूरे को मिला के electromagnetic force कहा जाता है, यह जो electromagnetic force होता है, इसके बारे में जैसे gravitational force, mass की वज़े से होता है, तो electromagnetic force होता है, वो charge की property की वज़े से होता है, तो इसके बारे में मैं यह लिख दे रहा हूँ, it is due to the, it is due to the property of charge, कि चार्ज की प्रॉपर्टी की वेशी होता है और इसके बारे में चुकि बहुत बात करनी है तो सिर्फ हम बेसिक बात करके यहां से निकल जाते हैं हाँ मेकेनिक्स के अंदर तीन फोर्से मिल लिए आते हैं टेंशन, नॉर्मल, फ्रिक्शन इंट्रेस्टिंग बात यह है कि टेंशन फोर्स या नॉर्मल फोर्स या फ्रिक्शन फोर्स यह तीन के तीनों फोर्स जोते हैं वो इलेक्ट्रो मैंगनेटिक होते हैं कि यो आता है वो बॉंड के कारण आता है जो बॉंड होता है किसी दो इटम्स के बीच में जो बॉंड बनता उसके करण टेंचन आता है normal भी उसी बॉंड के कारण आता है और friction जो है वो भी bonding और interlocking की वजह से आता है तो टेंचन नॉर्म फ्रिक्शन एक्शुल में यह तीनों फोर्स जोते हैं वो इलेक्ट्रो मागनेटिक होते हैं बड़ी इंट्रेस्टिंग सी बात है जब हम टेंशन नॉर्मल फ्रिक्शन पढ़ेंगे तो और इस बारे में बात करेंगे फिलाल अभी मैं नोट डाल के लिए देता हूं टेंशन फोर्स प्रिक्शन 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 प् एंदर और्ल ऐल्टरिट्रो थो डिन्षन थे अंड़कों पड़तक है यद्ट वppen भी और चुर्छाँ प्रिक्शन की तो तेंशन मोहर्स फिक्शां पोर्स ये वितिन उऔर ऐसे होते हैं वह थे हाँ दर फॉर से वह तै है क्यों चार्ज हो गया यह लेक्नेटिक फिल्ड हो गई और भी इसमें बहुत सारे चाहिए जाते हैं जैसे कुलम्स लाएगा के जो इलेक्रिकल फोर्स होता है के की वन क्यूटो पॉनार इसको रहेगा आगे लॉरेंज लाएगा मैगनेटिक फोर्स की वी क्रॉस भी होता है तरह तरह की बाते हैं जो पढ़ेंगे तो बहुत डीटेल में बात करेंगे फिल्हाल यह एक फंडामेंटल फोर्स है और यह जो पॉर्स होता है यह दो मीटर तीन मीटर आधा मीटर दस सेमी पांस सेमी तक क्यो होता है ऐसा नहीं है कि चार्ज मैंने यहां रग दिया जैसे ख्रेविटेशनल फो स्थावह लॉंग रिंम भुझा यह जो सांग बात है कि स north dark bylock force, it is a medium range force, it is a medium range force, ये एक medium range का force होता है, medium मतलब बहुत जादा दूर तक इसका असर नहीं होता है, थोड़ा बहुत, दस बाच मीटर, दो मीटर, एक सेमी, दस सेमी, इस टाइप का ये force होता है, तो ये electromagnetic force हो गया, अब उसके बाद, इसके अंदर जो आता है, वो आता है nuclear force, nuclear force, nuclear force भी कहते हैं, कई बार इसको strong nuclear force भी कहते हैं, वैसे किताबों में, NCRT में तो आपको nuclear force मिलेगा, लेकिन इसको strong nuclear force भी कहते हैं, ये force की सबसे खास बात ही होती कि नेचर का सबसे strong force होता है दुनिया का सबसे ताकतवर force होता है दुनिया में इस से ज़़े ताकतवर कोई force होता नहीं है आता क्यों है पहले मैं इसकी बज़े बता दूँ आपको इसके बारे में बहुत डेटेल में चर्चा होगी तो nucleus के अंदर बहुत सारे nucleons होते हैं proton होंगे, electron होंगे sorry, proton होंगे और neutron होंगे यह जितने भी protons होते हैं यह सारे proton एक दूसरे को ripple करते हैं और जब यह proton एक दूसरे को ripple करते हैं तो चुकि nucleus का order जो होता है वो इस order का होता है 10 to the power minus 15 meter का वह छोटा होता nucleus तो proton के बीच की दूरी बहुत कम होती है बहुत कम होती है तो यह proton एक दूसरे पे extremely large forces अपलाई करते हैं KQ1 Q2 upon R2 से दिखा जाता है तो यह एक दूसरे पे बहुत ही बहुत ज़्यादा force लगाते हैं और यह proton एक दूसरे को इतना तेजी से ripple करते हैं कि अगर इनके repulsion को balance ना किया जाए तो nucleus एक धमाके के साथ फट जाएगा और खतम हो जाएगा मतलब यह जो proton होते हैं वो एक दूसरे पे बहुत ही strong columbic repulsion apply करते हैं strong electromagnetic force या columbic repulsion हम लोग कहते हैं वो apply करते हैं लेकिन nucleus stable होता है stable होता है इसका मतलब क्या है कि उससे भी ताकत वर कोई एक force होता है जो इन मतलब जो protonों के जाए फोर्स है उसको balance करता है दो आदमी को balance करने वाला post उससे भी जादा ताकत वर होगा तो इसका इसकी वज़े क्या है जो nucleus के नदर protons होते हैं प्रोटॉन एक दूसरे के उपर बहुत ही तगड़ा कुलांबिक रिपल्शन एपलाई करते हैं उस कुलांबिक रिपल्शन को balance करने के लिए nuclear force हता है ठीक है तो अब हम इस बारे में बात करेंगे मैं लिख दे रहा हूं the protons inside the nucleus the protons inside the nucleus the nucleus apply large repulsion repulsion on each other the protons inside the nucleus apply large repulsion on each other to balance this repulsion to balance this repulsion nuclear forces to balance this repulsion nuclear forces comes into play ठीक है इसी repulsion को balance करने के लिए nuclear forces आते हैं और यह जो nucleus होते हैं अब इसकारे में बहुत बात हम नहीं कर रहे हैं हम सिर्फ आपको strongest it is the strongest known force of nature यह प्रकृति का सबसे ताकतवर force है strongest known force of nature दुनिया का सबसे ताकतवर force है यह लगता सिर्फ नुकलियोनों के बीच में neutron proton के अंदर ही लगता है nucleus के बाहर इसका असर नहीं होता है तो अगर यह nucleus के अंदर अंदर ही लगता है तो इसका range बहुत कम हो गया बहुत कम दूरी तक है तो हम लोग इसको short range force केते हैं it is a short range force यह भी note कर रहा हूं मैं it is a short range force बड़ा मज़िदार force होता है यह जब हम लोग पढ़ेंगे तो यह neutron neutron पे भी लगाएगा proton neutron पे भी लगाएगा proton proton पे भी लगाएगा कभी attractive हो जाता है इसके बारे में जो हम लोग आगे करेंगे अभी पहलाल अपने काम की बात करते हैं कि एक short range force है प्रकृति का सबसे ताकतवर force है दुनिया में इससे ताकतवर कोई force आया नहीं है ठीक है और यह बस nucleus की boundary के अंदर अंदर लगता है तो nucleus की boundary के अंदर अंदर इसका असर रहता है तो हम लोग इसको short range force के नाम से जानते हैं और यह nature का सबसे ताकतवर force है ठीक है इसे हम लोग nuclear force करते हैं आता क्यों है protonों का repulsion जो होता उसको balance करने के लिए आता है proton जब एक दूसरे को repel करते हैं तो उस repulsion को balance करने के लिए आता है यह आपका electromagnetic force हो गया उसके बाद इसके अंदर एक और चोटा सा force है चोटा सा मतलब एक और चोटा force है जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे तब तक आप इसे node करें मैं इसको trace कर देता हूँ अच्छे से मटा देता हूँ जिससे good clear हो जाए कपड़े से अच्छा मिटता है तो यह तो आपका nuclear force हो गया और चोटा जो force था यह था weak nuclear force ठीक है इसके बारे में लिख लेता है It is a a very short range force it is a very short range force it acts only only within a nucleon it is a very short range force it acts only within a nucleon nucleon can be left in neutron can be left in proton can be left in the region beta plus decay beta minus modern physics can be left in forces involvement modern physics order the electromagnetic force nuclear force gravitational force but if you look at it nuclear gravitational force not in the world power it's clair true morning now today this झाल झाल